नमस्कार, मैं डॉक्टर विपिन bansal, vastu कंसल्टेंट। आज फिर आप लोगों के लिए मैं अपनी इस सीरीज़ में Plot चयन से लेकर गृह निर्माण तक और गृह निर्माण से लेकर गृहप्रवेश तक, इस सीरीज़ में आज मैं आपको और कुछ नई खास जानकारियाँ बताना चाहूँगा। आपका अपना Plot वेस्ट फेसिंग है, जिस Plot का आपने चुनाव किया वो पश्चिममुखी वेस्ट फेसिंग Plot है। तो वास्तुशास्त्र के अनुसार सबसे पहले तो आपको अपने Plot का मैप बनवाना है कि आपकी अपनी क्या रिक्वायरमेंट है और वास्तुशास्त्र के हिसाब से किचन कहाँ पर आनी चाहिए, टॉयलेट बाथरूम कहाँ आने चाहिए, मास्टर बेडरूम कहाँ आना चाहिए, सेकंड बेडरूम कहाँ आना चाहिए, लिविंग एरिया कौन से जोन में हो, ड्राइंग रूम कौन से जोन में हो, पूजा रूम आपका कहाँ पर होना चाहिए और आपके Plot के अंदर अंडरग्राउंड वाटर टैंक या सबमर्सिबल या बोरवेल कहाँ पर होना चाहिए। अपने घर को बनाते समय इन खास बातों का ध्यान रखते हुए अपने घर को पूरा कर सकते हैं। मैंने आप लोगों के लिए एक कदम आगे बढ़ाया, तो आप भी इस सीरीज़ को आगे बढ़ाने के लिए अपने सर्कल में हर व्यक्ति तक पहुंचाने के लिए इस वीडियो को अपने फेसबुक ग्रुप पर और व्हाट्सएप ग्रुप पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि हर घर के संपर्क में, हर व्यक्ति के संपर्क में बहुत सारे लोग होते हैं और कोई ना कोई व्यक्ति अपना घर बनाता है। जीवन में पता नहीं कैसे कैसे करके व्यक्ति अपना ले देकर इधर उधर से एडजस्टमेंट करके अपना घर बनाता है और वो घर उसके लिए भाग्यशाली नहीं होता, तो उसकी हिम्मत भी टूट जाती है और उसको समझ नहीं आता कि वो क्या करे। सबसे पहले तो आपको अपने घर का मैप बनवाना है और उसके बाद आपने मेरी ये सीरीज़ देखनी है। आज मैं आपको बताऊंगा कि आपका Plot वेस्ट फेसिंग है तो आपको अपना मेन गेट मुख्य द्वार कहाँ पर लगाना है। मुख्य द्वार आपको वेस्ट सेंटर से नॉर्थ वेस्ट के बीच में लगाना है। आपके Plot की चौड़ाई कम है तो आपका मेन गेट नॉर्थ वेस्ट में आएगा, वेस्ट वॉल पर, और आपके Plot की चौड़ाई बहुत ज़्यादा है तो उसमें आप अपना मेन गेट वेस्ट सेंटर से वेस्ट नॉर्थ वेस्ट के बीच में भी लगा सकते हैं और main gate west north west से नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर तक भी आप लगा सकते हैं। चौड़ाई कम है तो वेस्ट सेंटर से नॉर्थ वेस्ट के बीच में आपका मेन गेट आएगा। यहाँ पर जब आप अपना मेन गेट लगाएं तो मेन गेट लगाने से पहले जो मेन गेट के पिलर बनते हैं वो पिलर आपकी दीवार की मोटाई के बराबर होने चाहिए। जब आप अपना मेन गेट बनवाएं तो मेन गेट की जो हाइट है वो हाइट भी आपके पिलर के बराबर होनी चाहिए या हल्की सी नीची हो सकती है। यहाँ पर आपका मेन गेट आपके पिलर के लेवल से ऊंचा नहीं होना चाहिए।
और यहाँ का जो आपका मेन गेट है वजन में हल्का होना चाहिए, जाली वाला भी हो सकता है और पैक भी हो सकता है। तो मैं आपको कहूँगा कि आप यहाँ पर जाली वाला गेट लगाएंगे, एयर क्रॉसिंग का सिस्टम रखेंगे तो ये गेट आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। यहाँ पर आप अपना स्टील का मेन गेट भी लगा सकते हैं, क्योंकि वास्तुशास्त्र के अनुसार वेस्ट की दिशा मेटल एलिमेंट की भी दिशा आती है, तो इसलिए यहाँ पर आप स्टील का मेन गेट भी लगा सकते हैं। मेन गेट जब आप बनवाए तो उसमें ध्यान रखना है क्रॉस का निशान कहीं भी नहीं आना चाहिए, यानी मल्टीप्लाई का निशान कहीं भी नहीं आना चाहिए। इस प्रकार आप अपना डिज़ाइन तैयार करें। और ध्यान रखना है जब आप अपना मेन गेट बनाएं तो मेन गेट का जो डिज़ाइन है वो इस तरीके से बने जो कि आपको देखने में सुंदर लगे, बहुत सारी जाली ना बनी हो। आजकल जब मेन गेट बनाते हैं तो सीएनसी मशीन से जाली कटवाकर मेन गेट पर लगा देते हैं। उस जाली के अंदर अलग-अलग तरीके के डिज़ाइन तैयार होते हैं। जंजाल वाली, जाल वाली, उलझन वाली जाली आपको नहीं बनवानी है, डिज़ाइन नहीं बनवाना है। इस बात का आपने खास तौर पर ध्यान रखना है। आपका Plot चाहे किसी भी दिशा का है, मेन गेट के अंदर यदि आप सीएनसी से कटिंग जाली लगवाते हैं तो वो जाली आपकी जंजाल वाली नहीं होनी चाहिए, साफ़ सुथरी डिज़ाइन वाली होनी चाहिए, जिसे देखे तो समझ आएगी ये डिज़ाइन क्या कहता है। पॉइंट क्लियर। जो बातें मैंने आपको बताई कि मेन गेट आपका पश्चिम दिशा में कहाँ पर लगना चाहिए और मेन गेट को बनाते समय क्या-क्या सावधानी बरतनी चाहिए। इसी के साथ आपको दो बा-, दो तीन बातें और ध्यान रखनी है। जब मेन गेट लगाएं तो मेन गेट पिलर के सेंटर के भाग में लगने चाहिए और मेन गेट के जो पल्ले हैं जब उनको बंद करते हैं तो वो आपस में नहीं टकराने चाहिए, उनके अंदर हल्का सा गैप होना चाहिए और मेन गेट अंदर की ओर झुका हुआ या बाहर की ओर झुका हुआ नहीं होना चाहिए और ना ही मेन गेट ऐसे हो कि अपने आप ही मेन गेट खुल जाए या बंद हो जाए। इस बात का आप ध्यान रखेंगे तो मेरा अपना ये मानना है कि आपका मुख्य द्वार का vastu सही हो जाएगा। आप हमसे ऑनलाइन सलाह लेना चाहते हैं तो आप अपनी साइट का मैप भेजकर हमसे ऑनलाइन सलाह भी ले सकते हैं। और आप अपनी किसी भी साइट का हमारे यहाँ से मैप बनवाना चाहते हैं तो आप हमारे यहाँ से वास्तुशास्त्र के अनुसार मैप भी बनवा सकते हैं। आप अपनी साइट पर साइट विजिट के लिए हमें इनवाइट करना चाहते हैं तो आप साइट विजिट के लिए भी हमें इनवाइट कर सकते हैं। हमारे पिताजी द्वारा लिखित प्रथम पुस्तक लक्ष्मी प्रवेश कैसे हो, जिसमें वास्तुशास्त्र के साथ साथ उन्होंने अपना अनुभव लिखा है। आप अपना नया घर बनाने जा रहे हैं तो आप हमारी यह पुस्तक मंगवा सकते हैं। हमारी यह पुस्तक आपके घर को vastu दोष मुक्त बनाने में सहायक जरूर होगी। मेरे द्वारा इस वीडियो में दी गई जानकारी यदि आपको अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को लाइक भी करें और मेरी इस वीडियो को अपने फैमिली और फ्रेंड्स के फेसबुक ग्रुप पर और व्हाट्सएप ग्रुप पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।
क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ये एक शानदार सीरीज़ लेके आया हूँ। तो उम्मीद करता हूँ कि आप भी इस वीडियो को अपने फैमिली के व्हाट्सएप ग्रुप पर और फेसबुक ग्रुप पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन जरूर दबाएं, ताकि मेरी जो ये सीरीज चल रही है Plot चयन से लेकर गृह निर्माण तक और गृह निर्माण से लेकर गृहप्रवेश तक, ये सीरीज़ की सभी वीडियो आप तक जरूर पहुँचे। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।